नमस्कार, Apurva's Kitchen में आपका स्वागत है। कैसे हैं आप सभी लोग? आज मैं आप लोगों के साथ एक और पातुड़ी की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। आज हम बनाएंगे Rui macher kola paturi। ये एक बंगाली डिश है, इसे आप ट्राई ज़रूर करें। तो चलिए देख लेते हैं इसे बनाना कैसे है। इसके लिए सबसे पहले मैंने एक बड़े से बर्तन में दही ले लिया है। ये पाँच चम्मच दही है, इसे हम अच्छे से फेंट लेंगे। दही को फेंट लेने के बाद अब इसमें पाँच चम्मच करीब पोस्ता दाना डाल देना है। अब हम इसमें पीली सरसों डाल देंगे। जितना आप पोस्ता ले रही हैं उसका हाफ सरसों लें। हाफ चम्मच हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर एक चम्मच और टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल दें। अब इसमें सरसों तेल डाल देना है। सरसों तेल मैंने दो चम्मच लिया है। इसे अच्छे से मिक्स करें और अब हम इसमें हाफ चम्मच चीनी डाल देंगे। चीनी डाल देने के बाद फिर से इसे अच्छे से मिक्स करना है और मछली के पीसेस को अच्छे से धोकर तैयार इस बैटर में डाल देंगे। मैरिनेट करके इसे साइड में रख लें। केले के पत्ते को हम सेंक लेंगे। क्योंकि केला का पत्ता अगर आप सेकेंगे नहीं तो ये फोल्ड नहीं होगा और ये टूट जाएगा, तो इसे अच्छे से एक बार सेक लेना है। दोनों तरफ से इसे पलट पलट कर सेक लें। थोड़ा सा सरसों तेल लगाकर मैंने इन पत्तों को सेक लिया है। सेके हुए इन पत्तों में जो मछली है इसे डाल देंगे। ऊपर से एक हरी मिर्च डाल दें। हरी मिर्च को काट कर डाल देना है। इस तरीके से इसे दोनों तरफ से फोल्ड करते हुए हम अच्छे से इसे सील कर लेंगे। धागा लेकर हम इसे बांध देंगे, इससे क्या ये खुलेगा नहीं। ऐसे ही दूसरा पत्ता लेकर भी इसे सेक ले और मछली डालकर इसे इस तरीके से इसे फोल्ड कर ले। अच्छे से इसे फोल्ड कर लेने के बाद फिर से इसे धागे की मदद से बांध ले। धागा डालकर इसे बांध लेना है। मछलियों का जो पार्सल है इसे रेडी कर लिया है। तो चलिए पातुड़ी को फ्राई करना शुरू करते हैं। पैन में सरसों तेल डाल दे। तेल डाल देने के बाद तेल को अच्छे से पैन में फैला लेना है। जो तैयार पातुड़ी है इसे हम डाल देंगे और लो टू मीडियम फ्लेम में पंद्रह से बीस मिनट के लिए हम इसे कुक करेंगे। बीच-बीच में इसका लीड हटाकर चेक करती रहें। आप देख सकती हैं जब पत्ता इस तरीके से फूलने लगेगा, पत्ते में रंग आना शुरू हो जाएगा। इसका मतलब पत्ते के अंदर जो मछली है ये अच्छे से पक चुका है। एक पातुड़ी रेडी है तो दूसरा पातुड़ी भी हम बना लेंगे। इसे भी इसी तरीके से सरसों तेल कढ़ाई में डालकर तैयार पार्सल को डाल दें। लो टू मीडियम फ्लेम में फिफ्टीन टू ट्वेंटी मिनट्स के लिए हम इसे फ्राई कर लेंगे। जब पत्ता इस तरीके से फूल जाए तो कढ़ाई से निकाल लेंगे। थोड़ी सी ठंडी हो जाए तब इसका हम जो धागा है इसे निकाल देंगे। धागा निकाल लेने के बाद पत्तों को हटा लें और सर्व कर लें। तैयार है Rui macher paturi।
चावल या पुलाव जिसके साथ भी आप इसे खाएं, ये खाने में बहुत अच्छा लगेगा। आप इसे ट्राई ज़रूर करें। आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी ये आप मुझे कमेंट करके बताना ना भूलें। अगर आपको मेरी रेसिपीज़ पसंद आ रही हैं तो मेरे चैनल को लाइक और शेयर ज़रूर करें। चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें। अगर आप मुझे फेसबुक या इंस्टाग्राम में देख रही हैं तो फॉलो ज़रूर कर लें। Thank you, thanks for watching.